गुद मॉर्निंग स्टुदेंट्स, तो टोड़े वे वे गूंग तो स्टार्ट ओवर नेक्स्ट एक्सथाइज दिए 3.3 ओफ चेप्टे 3 इल्स टेंड एंड मैट्स ओके, so see, we have first question given that, given a parallelogram, हमें एक parallelogram given होगा, ठीक है, उसमें ABCD है, उसे हमें complete करना है, parallelogram है, वो आप अपनी बुक में देख सकते हैं, diagram में, 3.1 x size में, so see, उसमें बोला गया था कि AD is equals BC, ठीक है, तो AD है, वो BC के equal है, क्योंकि opposite sides जो होती है, वो, equal होती है parallelogram की, then, angle DCB is equals angle DAB, अ एक दूसरे को, मतलब, वो center से cut करते हैं, एक दूसरे को, okay, so see, fourth, हमारे पास है, fourth part, कि angle DAB plus angle CDA is equals 180 degree, क्यों, क्योंकि adjacent angles मतलब, ऐसे angle जिनका एक ही corner हो, ठीक है, तो वो क्या होते है, adjacent होते हैं, इसलिए 180 के equal होते हैं, next, we have question second की, हामें कुछ पराग्राम दिये गए है, उसमें X, Y और Z की हमें values, find out करनी है, तो सबसे पहले X plus 100 degree is equals 180 degree, देखे दिया हुआ है, X plus 100 क्या हो गया, 180 हो गया, क्यों, क्योंकि adjacent angle सा supplementary, यह क्या है, supplementary है, मतलब, supplementary है, मतलब, कि दोनों मिलकर क्या करते हैं, 180 बनाते हैं, अगर 100 दूसरा क्या हो जाएगा, 80 degree हो जाए अब यहां पर बोला गया है, X is equals 80 degree है, so Z is equals X is equals 80 degree, कि Z भी क्या हो जाएगा, 80 degree हो जाएगा, अब ऐसा क्यों, तो opposite angles are equal, मतलब, अगर B angle है, angle B 100 degree है, तो उसका opposite है, वो क्या है, D है, ठीक है, पर वैसे ही क्या हो जाएगा यहां पर, देखे, Z क्या बोला गया है, तो Z है, Z का opposite angle क्या है, X है, ठीक है, तो X क्या है, 80 degree हो गया, तो Z भी क्या हो जाएगा, 80 degree हो जाएगा, क्योंकि opposite angles क्या होते है, एक बल होते है, अज़िज़ देखें, हर पास second part भी है, second part में बोला गया है, कि 50 degree plus Y equals 180 degree, अब 50 degree है, अब उसे भी लोग Y करेगे, मतलब Y हो गए, जो हमने पहली भी देखा था, कि adjacent supplementary angles है, तो दोनों मिलकर क्या बनाएगे, 180 बनाएगे, तो अब माइनस कर दिया, 180 भी से 50 को, तो हमारे पास Y कितना आगे, 130 degree आ गया, तो देखें, 50 तो हमारे पास है ही पहले, Y आगे हमारे पास, अब अगर Y 130 है, तो जो उसके opposite जो X है, वो भी 130 होगा, क्योंकि opposite angles होते है, वो equal होते है, और दुसरा corresponding angles है, ठीक है, corresponding मसलब, equal जैसा ही, opposite जैसा ही हो गया, वो भी अब, नेक्स्ट हमारे पास से third one, अब इससे क्या बोला गया है, क्या X is equal से हो कितना है, 90 degree का है, अब X कहा, X है, वो 90 degree है, तो vertically opposite angles है, X plus Y plus 30 is equals 180 degree, ठीक है, अब यह कैसे हो गया, कि देखे, नीचे जो rhombus दिया गया, उसके नीचे एक sign लगा हुआ है, उसके नीचे sign लगा हुआ है, जहापे मैं red color से, ठीक है, वो 90 का है, तो उसका opposite X है, तो वो भी 90 का होगा, अब उसी तरीके से देखे, 90 plus 30, ठीक है, और plus Y, X plus Y plus 30 degree, कितना हो जाएगा, 180 हो जाएगा, अब उसमें हमें X तो पता है, कि X कितना है, 90 का है, ठीक है, फिर 30, तो है, हमारे पास Y निकल जाएगा, तो Y कितना आ गया, हमारे पास 60 degree आ गया, तो वैसे ही, अब Y 60 degree है, तो Z उसका opposite angle है, alternate interior angle है, तो equally होगे, तो वो भी कितना हो Z है, वो 80 degree दिया हुआ, corresponding angle है, हमारे पास आ गया, ठीक है, Z क्या हो गया, 80 degree का angle हो गया, वैसे Y क्या हो गया, वो भी 80 degree का हो गया, क्योंकि वो Z के opposite angle है, then X plus Y, दोनों को मिला के कितना हो जाता है, 180, आभी हमने जो पढ़ा कि supplementary हो था है, adjacent angle है, वो क्या है, supplementary, दोनों को मिला यहां पर angle जो है, वो 100 degree का आ जाएगा हमारे पास, तो हमारे पास जो angle है, X का X कितना आ गया, हमारे पास 100 degree आ गया, so as it is, next जो है, फिफ्ट पार्ट उसमें क्या बोला गया है, कि Y कितना है, 112 degree दिया हुआ है, तो वो क्या होगे, opposite angles होगे, जो कि equal होते है, then next है, X plus Y plus, इसक हमने उसको मानस कर दिया, अब देखिए, Y की value भी हमें given है, और हमारे पास 40 degree भी है, तो हम लोग X की value निकाल सकते हैं, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कि 40 plus 112 degree को हम लोग 180 से मानस कर देंगे, तो जब हमने 180 में से 112 degree plus 40 कर के मानस किया, तो कितना आ गया, 28 degree आ गया, देखिए, 112 plus 40, यहनी कि 152 हो गया, तो हमने क्या क्या, कि 180 में से 152 को मानस कर दिया, तो महरे पास आज से निक नीचे value एंगल इतना आ रहा है ठीक है तो X is equal Z is was 28 degree क्योंकि Z है वो भी X के इक्वल हो जाएगा और ऐसा क्यों होगा क्योंकि X और Z है वो alternate interior angle है मतलब जैसे कि X है वो X है वो right side में है तो Z है वो क्या होगा left side में हो जाएगा तो इस तरीके से बताया गया है कि वो alternate interior angle है इसलिए हमें alternate interior angle है वो क्या होता है और इकवल हो जाएगा और इंगल में यहां पर हमारा exercise 3.3 standard maths में second question यहां पर खतम होता है आप कोई भी doubts हो तो आप प्लेज मुझे बताइएगा इसमें दो questions की diagrams मैंने नहीं दिया है क्योंकि जिसलिए फिफ्ट पार था इसका diagram आपके book में दिया हुआ है तो आप उसमें से देखिएगा और एक पहले first question है उसका भी diagram आपको आपकी book में दिया हुआ है तो आप वहां से देखिए और उसे समझ दे कि कोशिस केजिएगा अगर आपक आइस वीडियो बताइएगा मैं आपको फिर से वीडियो सेंड करूंगी ओके टैंक्यू